महा सती सीता चरित्र आधारित पुस्तक तमाच लेखन वर्दमान तपो निदी आचार्य देव शीमद विजय भुवन भानु सुरिश्वर्जी महाराजा जैसे अनुकुल स्थिती में धर्म की और द्रस्टी होगी, तो विकट स्थिती में भी धर्म की और ही द्रस्टी रहेगी वैसे ही अनुकुलता में मोक्ष द्रस्टी होगी, तो विकटता में भी मोक्ष द्रस्टी बनी रहेगी अच्छी स्थिती में मोक्ष तरफ द्रिष्टी इस प्रकार रखनी है कि यह सारी सुविधाओं में बहुत गर्व से इतराने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये अनुकुलताएं शाश्वत रहने वाली नहीं है अमर और शाश्वत है एक महत्र मोक्ष ही इसी लिए वास्थों में देखने जाएं तो सच्ची अनुकुल स्थिती तो मोक्ष में ही है इसी कारण से पैसा आदी मिलने पर गर्व से ज़्यादा उचलने कोदने की जरूरत नहीं संतुष्ट होने की भी जरूरत नहीं मेरी वास्तवी का नुकुलता मोक्ष ही है यह विचार हिर्दय में स्थीर कर दो स्थुल बद्रजी को राजा नद की और से मंत्री पद की अंगुठी भेट दी गई तभी स्थुल बद्र को महसूस हुआ कि यह मंत्री पद स्विकार करने पर मैं अपना पूरा समय कोशा विश्या के साथ नहीं बिता पाऊंगा इसी लिए मुझे यह मंत्री पद का अस्विकार करना होगा बैसे ही संसार वास में पड़े रहने से तो चारीत रके भी ना मैं मोक्ष के अनंत सुखों से वंचित रह जाओंगा यह मानव भाव तो मोक्ष के अनंत सुख पाने के लिए मिला है तो संसार के ख़निक अनाशवंत सुख के पीछे क्यों व्यर्थ करना देखो नंद राजा के ध्वारा इतने बड़े राज्य का पद सामने से मिल रहा है यह दुनिया की नजरों से देखो तो कितनी बड़ी अनुकुल स्थी थी फिर भी नजरों के सामने मुक्ष आ खड़ा तो बिना विलंब तुरंत ही सादुवेश भहन कर चारीत्र ग्रहन कर लिया कितना जवर्दस्थ विवेक, कितना बढ़िया आत्म पराक्रम अनुकुल्ता में मौक्ष द्रश्टी जागरत है इसी लिए शावक परलोक प्रधान जिवन जीते हैं अनुकुल्ता में भी ऐसे विचार, वहनी और व्याहवार न करें जो यहां तो सुख में मन को वहवाई महसूस कराए पर परलोक को बिगार दे परलोक बिगड़ा यानि परलोक के हलके भव बांदे हलके भव में तो पाप ही करने को मिलेंगे और इसे